हेलो गाइस, आज अपन PAPER ANALYSIS करेंगे। तो एम पी एम एस यू का 2018 का पेपर, 2019 का पेपर और 2020, इन तीन पेपर्स को लेंगे अपन और चरकसंहिता के सूत्रस्थान के फर्स्ट चैप्टर से लेकर सूत्रस्थान के फिफ्थ चैप्टर तक PAPER ANALYSIS करेंगे कि किस किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, कौन से क्वेश्चन वन मार्क्स में आए हैं, कौन से क्वेश्चन टू मार्क्स में आए हैं, कौन से क्वेश्चन फाइव मार्क्स से आए हैं और कौन से क्वेश्चन टेन मार्क्स से आए हैं। ठीक है, तो अपन आज सूत्रस्थान के फर्स्ट चैप्टर से लेकर फिफ्थ चैप्टर तक जो जो क्वेश्चंस आ चुके हैं इन तीन साल में एम पी एम एस यू में चरकसंहिता के, तो वो देखेंगे। उसके बाद अपन ये देखेंगे कि इनके आंसर्स क्या हैं, जो जो पॉसिबिलिटीज़ होंगी वो आपके साथ शेयर करेंगे और अगर उनमें से कोई ट्रिक्स होगी तो वो आपको बता देंगे। उसके बाद अपन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेंगे कि अगर एग्ज़ाम आ चुके हैं और आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप पूरा चैप्टर पढ़ें, तो किन किन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे आप फोकस करेंगे जिससे कम टाइम पे ज़्यादा आउटपुट आप ले सकें, इस चीज़ को अपन देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चरकसंहिता का सूत्रस्थान का प्रथम अध्याय, जिसका नाम है दीर्घन जीवती अध्याय। तो थोड़ा समझ लीजिए कि 2018, 2019 और 2020 इन तीन पेपर का एनालिसिस हमने किया है और इस चैप्टर से, फर्स्ट चैप्टर से दीर्घन जीवती अध्याय से तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं और तीनों वन मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं, जिनमें से दो 2018 के पेपर में पूछे गए हैं, इलेवंथ नंबर का क्वेश्चन और थर्टींथ नंबर का क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन 2019 के पेपर में पूछा गया है, वन मार्क्स का फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 2019 में जो वन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया है कि ज्ञान देवता किसे नहीं कहा गया है, इसके ऑप्शन थे बुद्धि, सिद्धि, क्षमा और दम। तो आंसर इसका दम। अब इस क्वेश्चन को थोड़ा और अच्छे से समझते हैं कि पुनर्वसु आत्रेय ने जब आयुर्वेद का ज्ञान अपने छह शिष्यों अग्निवेश, भेल, जतुकर्ण, पराशर, हारित, क्षारपाणि, इन छह शिष्यों को जब दिया तो उन छह शिष्यों में से सबसे बुद्धिमान अग्निवेश ने आयुर्वेद शास्त्र में अपने ग्रंथ की रचना की। तो ऐसा कहा जाता है कि अग्निवेश आदि शिष्यों ने जब अपने अपने ग्रंथ की रचना की तब उनमें बुद्धि, सिद्धि, स्मृति, मेधा, धृति, कीर्ति, क्षमा और दया रूपी आठ ज्ञान देवताओं ने प्रवेश किया। और क्यों प्रवेश किया? ताकि जीवन निर्माण के लिए संसार में उन ग्रंथों को जन उपयोगी होने की प्रतिष्ठा मिले। तो देखिए इसमें आंसर क्या लिखा है, अग्निवेश प्रथम तंत्रकर्ता हुए क्योंकि वो बुद्धिमान थे, और अग्निवेश आदि ऋषियों में बुद्धि, सिद्धि, मेधा, धृति, स्मृति, क्षमा, दया और कीर्ति रूपी आठ ज्ञान देवताओं ने प्रवेश किया। तो इसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि ज्ञान देवता किसे नहीं कहा जाता है, तो बुद्धि है, सिद्धि है और क्षमा है, और दम लिखा है तो दम इसका आंसर नहीं है। फिर बात करते हैं हम 2018 के क्वेश्चन की। इलेवेंथ नंबर का क्वेश्चन वन मार्क्स में पूछा गया था कि धर्म, अर्थ, मोक्ष की प्राप्ति होती है। इसके ऑप्शन थे तप से, दान से, आरोग्य से और अनारोग्य से। हमने पढ़ा है चरक सूत्रस्थान का पहले अध्याय का पंद्रहवां नंबर का श्लोक है, धर्म अर्थ काम मोक्ष आरोग्यम मूलम उत्तम, मतलब आरोग्य ही धर्म अर्थ काम मोक्ष रूपी चार पुरुषार्थों की प्राप्ति का प्रधान साधन है। फिर बात करते हैं हम 2018 के पेपर में थर्टींथ नंबर का क्वेश्चन वन मार्क्स में पूछा गया है, सत्व आत्मा शरीर को संयुक्त रूप से कहा जाता है। इसके ऑप्शन थे त्रय उपस्तंभ, त्रिसूत्र, त्रिदंड और त्रिवेणी। तो इसका आंसर है त्रिदंड। तो देखिए ये श्लोक देखिए इसके आंसर में, सत्व आत्मा शरीरम च त्रयमेतत् त्रिदंडवत् लोकस्तिष्ठति संयोगात् तत्र सर्व प्रतिष्ठितम। चरकसंहिता के सूत्र स्थान के प्रथम अध्याय का छियालीसवां नंबर का श्लोक है। इसका मतलब है कि सत्व, आत्मा और शरीर, इन तीनों को ही त्रिदंड की संज्ञा दी गई है और इन्हीं तीनों के संयोग से लोकस्तिष्ठति संयोगात, इन तीनों के संयोग से सत्व, आत्मा और शरीर, इन तीनों के संयोग से ही लोक जीवात्मा युक्त पुरुष स्थित है और इन्हीं में तत्र सर्व प्रतिष्ठितम, और इसी लोक में ही सब कुछ प्रतिष्ठित है। ठीक है, तो इसका आंसर है त्रिदंड। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की। तो गाइज एक बात सुन लीजिए कि अगर आपके पास टाइम है तो अगर हो सके तो आप पूरा चैप्टर ही पढ़िएगा, क्योंकि पूरा चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है और आप कम टाइम में पूरा चैप्टर कवर करना चाहते हो तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम आपको बता दे रहे हैं, उनको आप देख लीजिएगा तो वो आपके लिए सफिशियंट हो जाएगा। तो देखिए आयु की परिभाषा देख लीजिएगा, आयुर्वेद की परिभाषा देख लीजिएगा, आयुर्अवतरण को देख लीजिएगा, आयुर्वेद तंत्र का प्रयोजन क्या कहा गया है उसे देख लीजिएगा, और आरोग्य जिसकी अभी हमने बात भी की, ये क्वेश्चन भी आ चुका है, धर्म अर्थ काम मोक्ष आरोग्यम मूलम उत्तमम। उसके बाद त्रिसूत्र देख लीजिएगा, हेतु लिंग और औषध, इन तीनों को त्रिसूत्र कहा गया है और त्रिसूत्र को ही त्रिस्कंध भी कहते हैं। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा कि अगर त्रिस्कंध आ गया एग्जाम में तो वो त्रिसूत्र ही है, हेतु लिंग और औषध। उसके बाद त्रिदंड देख लीजिएगा, सत्व आत्मा शरीर, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, हमने अभी पहले डिस्कस किया है। षट पदार्थ देख लीजिएगा, द्रव्य गुण कर्म सामान्य विशेष समवाय, हालांकि इसको अपन पदार्थ विज्ञान में पढ़ के आ चुके हैं तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसे देखने में। आत्मा, आत्मा का विस्तृत वर्णन चरक शारीर फर्स्ट में दे रखा है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ एक डेफिनेशन दे रखी है, तो अगर आप उसे देख सकें तो उसको देख लीजिएगा। इसे भी हम पदार्थ विज्ञान में पढ़ के आ चुके हैं। षट रस के बारे में दे रखा है कि कौन कौन से रस किस किस दोष का शमन करते हैं और किस किस दोष का प्रकोपक कारण है, तो उनको देख लीजिएगा। शारीरिक दोष देख लीजिएगा, वात पित्त कफ। मानसिक दोष क्या होते हैं, दो होते हैं, रज और तम। त्रिदोषों के गुण, वात पित्त और कफ के गुण देख लीजिएगा। रोगों के हेतु, तो रोगों के त्रिविध हेतु बताए गए हैं, काल बुद्धि इंद्रियार्थ का मिथ्याहीन और अतियोग होना। रोग और आरोग्य का आश्रय, तो दो आश्रय बताए गए हैं, शरीर और मन। ठीक है, अगर यहीं पे क्वेश्चन आ जाए कि वेदना का आश्रय क्या होता है, तो शरीर मन और इंद्रिय, ये तीन वेदना के आश्रय हैं। और, और रोग और आरोग्य का आश्रय अगर पूछता है तो शरीर और मन होता है। तो शरीर और मन में अगर इंद्रिय को जोड़ देंगे तो वो वेदना के आश्रय हो जाएंगे।
द्रव्यों के वर्गीकरण तो विभिन्न भेद से द्रव्यों के वर्गीकरण देख रखे हैं, प्रभाव भेद से दे रखे हैं, तीन प्रकार के होते हैं, दोष प्रशमन, धातु प्रदूषण और स्वस्थ हितकर। उत्पत्ति भेद से तीन प्रकार के दे रखे हैं, जांगम, औद्भिद और पार्थिव। और भी एक प्रकार का द्रव्य का वर्गीकरण दे रखा है, इसमें टोटल 66 द्रव्यों को रखा गया है, जिनमें मूलिनी द्रव्य 16 होते हैं, फलिनी द्रव्य 19 होते हैं, महास्नेह 4 होते हैं, लवण 5 होते हैं, मूत्र 8 होते हैं, दुग्ध 8 होते हैं और शोधन वृक्ष 6 कहे गए हैं। तो इस प्रकार टोटल 66 द्रव्य दे रखे हैं। तो इन द्रव्यों के अगर आप मूलिनी फलिनी के नाम याद कर लेंगे, महास्नेह के नाम और इनके गुण देख लीजिएगा थोड़े से, और लवण के नाम क्या होते हैं, पंच लवण जो हैं इनके नाम और इनके गुण, मूत्र और दुग्ध जो है ये 8 होते हैं, इनके गुण क्या होते हैं, और शोधन वृक्ष 6 कौन से होते हैं, तो इतना भी देख लेंगे तो ये आपके लिए सफिशिएंट हो जाएगा। इस तरीके से आपका दीर्घन जीवती अध्याय यहाँ पे कंप्लीट होता है। तो अगर अपन इसकी एनालिसिस करना चाहें इस चैप्टर की, तो देखिए पिछले 3 साल से इसमें सिर्फ 1 मार्क्स के क्वेश्चन ही पूछे जा रहे हैं, तो मोस्टली इस चैप्टर से 1 मार्क्स और 2 मार्क्स के क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। अगर 5 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो वो क्या पूछे जाएंगे कि मूलिनी फलिनी द्रव्यों के नाम क्या होते हैं, ठीक है, तो आपको वो याद होना चाहिए कि मूलिनी द्रव्य 16 होते हैं, उनके क्या नाम है, और फलिनी द्रव्य 19 होते हैं, उनके क्या नाम है। फिर बात करते हैं हम द्वितीय अध्याय की, चरकसंहिता के सूत्रस्थान के द्वितीय अध्याय अपामार्ग तंडुली अध्याय की। तो इसमें सुन लीजिए कि इसमें भी 2 क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक 2019 में पूछा गया है और 2020 में पूछा गया है, और दोनों 1 मार्क्स में पूछे गए हैं, ठीक है। तो देखिए 2019 के पेपर में दूसरे नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि युक्ति आश्रित है, 1 मार्क्स में पूछा गया है। इसके ऑप्शन है मात्रा एवं काल पर, देश एवं काल पर, मात्रा काल एवं देश पर, और केवल देश पर। तो इसका आंसर है फर्स्ट। तो इसका रेफरेंस देखिए चरकसंहिता के सूत्रस्थान के द्वितीय अध्याय अपामार्ग तंडुली अध्याय में श्लोक नंबर 15 युक्ति के महत्व का श्लोक है, मात्रा काल आश्रया युक्ति सिद्धिर्युक्तो प्रतिष्ठिता तिष्ठ्य ऊपरी युक्तिज्ञो द्रव्य ज्ञानवताम सदा। मतलब मात्रा काल आश्रया युक्ति, युक्ति मतलब योजना, औषध की योजना जो रहती है वो मात्रा और काल पर ही निर्भर करती है। सिद्धिर्युक्तो प्रतिष्ठिता मतलब इसी युक्ति यानी कि योजना से, औषध की योजना से सिद्धि यानी कि सफलता स्थित रहती है। और तिष्ठ्य ऊपरी युक्तिज्ञो द्रव्य ज्ञानवताम सदा अर्थात द्रव्य का, केवल द्रव्य का ज्ञान रखने वाले वैद्य से ऊपर औषध की सम्यक योजना जानने वाले वैद्य को ऊपर रखा गया है। फिर देखिए 2020 के पेपर में सेकंड नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि वामक द्रव्यों के नाम लिखें। तो वमनार्थ द्रव्य 10 कहे गए हैं, मदनम मधुकम निम्बम जीमूतम कृतवेधनम पिप्पली कुटज इक्ष्वाकु एला धमार्गवाणी च। ठीक है, चरकसंहिता के सूत्रस्थान के द्वितीय अध्याय अपामार्ग तंडुली अध्याय का 7वां नंबर का श्लोक है। तो षट वामक द्रव्यों में कौन से आते हैं? तो मदनम यानी कि मदन फल, जीमूतक, इक्ष्वाकु, कुटज, कृतवेधन और धमार्गव, इन छह को षट वामक द्रव्यों में रखा गया है। और मधुक, पिप्पली, निम्ब और एला, इन चार को मिलाकर के वमनार्थ द्रव्य टोटल दस कहे गए हैं। इसकी ट्रिक अगर आप देखना चाहें तो षट वामक मीठे पाइन में, तो षट वामक में आ जाएंगे मदन फल, जीमूतक, इक्ष्वाकु, कुटज, कृतवेधन और धमार्गव। मीठे से मधुक को लेना है, पाइन से पिप्पली, निम्ब और एला, तो पी आई से पिप्पली आ जाएगा, एन से निम्ब आ जाएगा और ई से एला आ जाएगा। तो षट वामक मीठे पाइन में, ऐसे करके आप वामक द्रव्यों को याद कर सकते हैं। फिर बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की कि अगर आपके पास समय कम है, आप ज़्यादा आउटपुट लेना चाहते हैं, हमने पहले भी डिस्कस किया, तो आप इन इन टॉपिक्स को देख लीजिएगा। इसमें शिरोविरेचन द्रव्यों के बारे में कहा गया है, तो शिरोविरेचन द्रव्यों की संख्या देख लीजिएगा कि 25 होती है। इनमें 4 5 6 आपको जितने भी याद हो सके वो याद कर लीजिएगा। वमनार्थ द्रव्य हैं तो टोटल वमनार्थ द्रव्य 10 हैं, ये क्वेश्चन भी आ चुका है तो इसको तो आप याद ही कर लीजिएगा। विरेचन द्रव्यों की संख्या 17 बताई गई है, तो उसमें भी आप 4 5 6 जितने भी आप याद कर सकें याद कर लीजिएगा। और आस्थापन और अनुवासन द्रव्यों की संख्या 29 बताई गई है, तो इसमें से भी आपको जितने याद हो सके उतने आप याद कर लीजिएगा। इसके बाद युक्ति का महत्व देख लीजिएगा, जो कि क्वेश्चन में भी पूछा गया है, हमने अभी डिस्कस कर लिया है। और 28 प्रकार के यवागु बताए गए हैं, तो यवागुओं की संख्या आप याद कर लीजिएगा और स्टार्टिंग के जो चार यवागु हैं उनको आप देख लीजिएगा, तो उतना भी आपके लिए सफिशियंट हो जाएगा। तो देखिए सेकंड चैप्टर से हमने ये एनालिसिस किया कि इस सेकंड चैप्टर से भी मोस्टली एक नंबर के ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वन मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा पूछा जाएगा तो शिरोविरेचन, वमन विरेचन और आस्थापन द्रव्य की संख्या क्या होती है, इसके कुछ द्रव्यों के नाम लिखें तो आप कुछ कुछ द्रव्यों के नाम याद कर लीजिएगा। युक्ति का महत्व क्या होता है दो नंबर में पूछा जा सकता है, तो युक्ति की परिभाषा याद कर ही लीजिएगा, इसका रेफरेंस हमने आपको बता दिया। और यवागुओं की संख्या 28 होती है और स्टार्टिंग के चार यवागुओं के नाम और उनके एग्जाम्पल्स देख लीजिएगा, इतना I think sufficient रहेगा इस चैप्टर से। फिर बात करते हैं चरकसंहिता के सूत्र स्थान के तृतीय अध्याय की, आरगवधि अध्याय की। तो आरगवधि अध्याय से 2018, 2019, 2020 तीन साल के PAPER ANALYSIS हमने किया है और इन तीन पेपर में से सिर्फ एक क्वेश्चन आया है, वो भी वन मार्क्स में 2019 में। तो देखिए 2019 के पेपर में वन मार्क्स में एक क्वेश्चन पूछा गया है, थर्ड नंबर का क्वेश्चन, तक्रेण युक्तम यव चूर्णम उष्णम सक्षारमर्ति जठरे निहन्यात। तो इसके ऑप्शंस हैं जठरे, पार्श्वे, पृष्ठे और अनिले। तो इसका आंसर है जठरे। सूत्र स्थान के तीसरे अध्याय आरगवधि अध्याय का बीसवां नंबर का श्लोक है ये, ठीक है। अगर आपको लगे तो आप जाकर के देख लीजिएगा। तो इसका आंसर है जठरे। इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करेंगे तो आप इतना बस याद रखिए कि कुल बत्तीस लेपों का वर्णन किया गया है आरगवधि अध्याय में, जिसमें से पंद्रह कुष्ठनाशक है, चार वात विकार नाशक है, तीन वात रक्त नाशक है, दो सिरहशूल नाशक है, दो दाह शामक हैं, एक उदर शूल नाशक है, एक पार्श्व शूल नाशक है, एक शीतनाशक है, विषग्न लेप है एक, स्वेदहर लेप है एक और एक दुर्गंध नाशक लेप है। तो इस चैप्टर में से भी मोस्टली एक या दो नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कुल लेपों की संख्या कितनी बताई गई है आरकवधीय अध्याय में, तो बत्तीस बताई गई है। और ऐसा पूछा जा सकता है कि दाह शामक लेपों की संख्या कितनी है, तो दो है। कुष्ठनाशक लेपों की संख्या कितनी है, तो पंद्रह है। तो ये आप देख लीजिएगा। फिर बात करते हैं सूत्र स्थान के चौथे अध्याय षट विरेचन शत आश्रित अध्याय की। तो तीन साल के पेपर में सिर्फ दो मार्क्स के दो क्वेश्चन पूछे गए हैं और वो दोनों क्वेश्चन 2018 के पेपर में पूछे गए हैं। न 2019 के पेपर में कोई भी क्वेश्चन पूछा गया है चौथे चैप्टर से, न 2020 के पेपर में चौथे चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो चलिए देखते हैं 2018 के पेपर में दो मार्क्स के क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन पूछा गया था, पंचविध कषाय कल्पना के नाम लिखें। तो इसका आंसर है स्वरसः कल्कः श्रितः शीतः फांटः कषायश्च इति। मतलब स्वरस, कल्क, श्रित यानी कि क्वाथ, हिम यानी कि शीत और फांट, ये पंचविध कषाय के नाम कहे गए हैं। तेषाम यथा पूर्वम बल आधिक्यम, अर्थात इन पंचविध कषाय कल्पनाओं में से अंत से क्रमशः पूर्व की ओर अधिक बलवान होते जाते हैं। अर्थात फांट से ज़्यादा बलवान शीत है, फांट और शीत से ज़्यादा बलवान क्वाथ है यानी कि श्रित है, फांट शीत और क्वाथ से ज़्यादा बलवान कल्क है और फांट शीत कल्क और क्वाथ से ज़्यादा बलवान स्वरस को कहा गया है। फिर बात करते हैं 2018 के दो नंबर के क्वेश्चंस में से सेकंड नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है, हृदय महाकषाय के चार द्रव्यों के नाम लिखें। तो हृदय महाकषाय में टोटल दस द्रव्य बताए गए हैं, आम्र, आम्रतक, वृक्ष अम्ल, अम्लवेतस, लकुच, करमर्द, बदर यानी कि बेर, कुवल मतलब बड़ी बेर, दाड़िम और मातुलिंग। इस प्रकार ये दस द्रव्य हृदय महाकषाय में कहे गए हैं। तो इनमें से आपको चार के नाम पूछे गए हैं, तो आप कोई भी चार लिख सकते हैं। फिर बात करते हैं इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की। तो इस चैप्टर में सबसे पहले वमन विरेचन के योग 600 योग बताए गए हैं, जिसमें से वमन के योग 355 बताए गए हैं और विरेचन के योग 245 बताए गए। तो इनकी संख्या आप याद रखिएगा। तो वमन योग की संख्या 355 बताई गई है और विरेचन योग की संख्या 245 बताई गई है। फिर इसके बाद विरेचन योगों के आश्रय देख लीजिएगा कि छह आश्रय बताए गए हैं, मूल, त्वक, पत्र, पुष्प, फल और क्षीर। इसके बाद पंचविध कषाय योनियों के बारे में और पंचविध कषाय कल्पना के नाम देख लीजिएगा। और इसके बाद इसमें पचास महाकषाय का वर्णन किया गया है, प्रत्येक महाकषाय में दस द्रव्यों का वर्णन किया गया है। तो ये महाकषाय आपको जितने ज़्यादा से ज़्यादा याद हो सके आप याद कर लीजिएगा। इसमें चरकसंहिता से तो पूछा ही जाता है और द्रव्य गुण विज्ञान के फर्स्ट पेपर में हर पेपर में कम से कम पाँच से छः नंबर के क्वेश्चन इससे महाकषाय से आते हैं। तो आपके जितने ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप इसको याद कर लीजिएगा। और रही बात न्यूमोनिक्स की, तो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि आप इसके खुद के न्यूमोनिक्स बनाएंगे तो वो आपको ज़्यादा ईजिली याद रहेंगे और ज़्यादा समय तक याद हो जाएंगे। तो इसीलिए आप ट्राई करिएगा कि आप इसके खुद के न्यूमोनिक्स बनाएं और खुद के न्यूमोनिक्स सही से याद करें। फिर बात करते हैं फिफ्थ चैप्टर की, चरकसंहिता के सूत्र स्थान के पाँचवें अध्याय मात्रा स्थिति अध्याय की। तो देखिए इसमें तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, 2018 के, 2019 के और 2020, तीनों के पेपर को मिलाकर के तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, जिसमें से वन मार्क्स का एक क्वेश्चन पूछा गया है, टू मार्क्स का एक क्वेश्चन पूछा गया और फाइव मार्क्स का एक क्वेश्चन पूछा गया है और तीनों क्वेश्चन 2018 के पेपर में पूछे गए हैं। ना इससे 2019 के पेपर में कुछ पूछा गया है और ना 2020 के पेपर में कुछ पूछा गया है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि दो नंबर का एक क्वेश्चन पूछा गया था 2018 के पेपर में, दो नंबर का सी नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि दातोन के लिए उत्तम वृक्ष लिखिए। तो दातोन के लिए उत्तम वृक्ष कहे गए हैं करंज, करवीर, अर्क, मालती, ककुब यानी कि अर्जुन और असन। ये छह वृक्ष जो हैं ये दातोन के लिए उत्तम वृक्ष कहे गए हैं। फिर बात करते हैं पाँच नंबर के क्वेश्चन की। तो 2018 के पेपर में फाइव मार्क्स के क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है धूमपान का वर्णन करें। तो धूमपान के वर्णन में हम आपको पैटर्न बता दे रहे हैं कि इस क्वेश्चन को आप एग्जाम में किस तरीके से अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। तो एग्जाम में आप जब भी किसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे तो अगर सबसे पहले आपको उसका रेफरेंस पता है तो आप सबसे पहले उसमें रेफरेंस लिखिएगा कि इसका वर्णन कहाँ पर किया गया है। जैसे क्वेश्चन आया धूमपान का वर्णन करें, तो आप सबसे पहले इसमें लिखेंगे कि धूमपान का वर्णन चरकसंहिता के सूत्र स्थान के पाँचवें अध्याय मात्रा सिद्धि नामक अध्याय में किया गया है। इसके बाद धूमपान के लाभ लिखेंगे, धूमपान कितने प्रकार का होता है, तीन प्रकार का होता है, स्नेहिक, वैरेचनिक और प्रायोगिक, उनकी संख्या लिख देंगे। उसके बाद धूमपान विधि की किस तरीके से धूमपान किया जाता है, धूमपान की मात्रा क्या होती है, उसका दैनिक काल क्या होता है। उसके बाद उसमें सम्यक योग, अयोग और अतियोग, मतलब अगर अच्छी तरीके से धूमपान विधि का प्रयोग किया गया तो उसके क्या लक्षण मिलेंगे, अयोग के लक्षण क्या मिलेंगे, और अगर अति मात्रा में धूमपान का प्रयोग कर दिया गया है तो उसके क्या लक्षण मिलेंगे, और धूमपान किसे किसे निषेध है। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिएगा जो कि आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। तो वन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया है 2018 के पेपर में वन मार्क्स का पहला क्वेश्चन ही पूछा गया है, चरक अनुसार कौन सा अंजन प्रतिदिन प्रयोज्य है। इसके ऑप्शन थे रसांजन, सौवीरंजन, पुष्पांजन और स्त्रोतो अंजन। तो इसका आंसर है सेकंड नंबर का सौवीरंजन। तो अगर आप इसे देखना चाहें तो इसका वर्णन चरकसंहिता के सूत्र स्थान के पांचवें अध्याय मात्रा स्थिति अध्याय के अठारहवें नंबर के श्लोक में दे रखा है। सौवीरंजनम नित्य हितम अक्षणों प्रयोज्येत पंचरात्रि अष्टरात्रि व श्रावणार्थे रसांजनम। मतलब सौवीरंजन का प्रयोग हम नित्य प्रतिदिन करते हैं जो कि हितम अक्षणों आंखों के लिए हितकर रहता है। और पंचरात्रि अष्टरात्रि मतलब पांचवें या आठवीं रात्रि में प्रयोग किया जाता है रसांजन का, यानी कि सप्ताह में एक बार प्रयोग किया जाता है रसांजन का। तो इसका आंसर है सेकंड नंबर का ऑप्शन सौवीरंजन। तो फिर अपन बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की इस चैप्टर की। तो इस चैप्टर में आहार मात्रा के बारे में आप देख लीजिएगा कि आहार की मात्रा जो है जठराग्नि के बल की अपेक्षा करती है, लघु आहार की मात्रा क्या है, गुरु आहार की मात्रा क्या है, इसमें कौन-कौन से महाभूत प्रधान है उसके बारे में आप देख लीजिएगा। अंजन के बारे में तो जो नित्य प्रयोग किया जाता है वो सौवीर अंजन, जिसके बारे में हम चर्चा कर चुके हैं, जिसका क्वेश्चन भी आ चुका है। और रसांजन के बारे में देख लीजिएगा कि पंचरात्रि अष्टरात्रि मतलब सप्ताह में जो एक बार प्रयोग किया जाता है वो रसांजन।
ऐसा क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि चरक के अनुसार कौन सा अंजन सप्ताह में एक बार प्रयोग किया जाता है, तो उसका आंसर होगा आपका रसांजन। धूमपान के बारे में हमने अभी डिस्कस किया, क्वेश्चन भी आ चुका है, तो उसको आप अच्छे से देख लीजिएगा। इसके सारे पॉइंट्स जो बताए हैं उसको आप देख लीजिएगा। नस्य के बारे में देख लीजिएगा, नस्य के क्या लाभ होते हैं, और अणु तैल का नस्य किया जाता है तो अणु तैल की विधि देख लीजिएगा, उसकी मात्रा देख लीजिएगा, उसके घटक द्रव्य देख लीजिएगा। और दंत पवन के वृक्षों के बारे में पूछा गया तो उन वृक्षों के बारे में देख लीजिएगा, उसका लाभ क्या होता है, उसका काल क्या होता है। और आखिरी में कवल और गंडूस के बीच में अंतर देख लीजिएगा कि इनके इन दोनों के बीच में अंतर क्या होता है। इतने पॉइंट आप इस चैप्टर में ज़रूर कवर कर लीजिएगा। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे सुन लीजिए आप कि ये जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हर चैप्टर में हमने आपके साथ डिस्कस किए हैं कि अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इन इन टॉपिक्स को ज़रूर कवर कर लीजिएगा। तो ये जितना भी हमको हमारे टीचर्स ने बताया है और जितना PAPER ANALYSIS हमने तीन साल में किया और हमने आपके सामने रखा, उसके बेसिस पर हमने आपके साथ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स शेयर किए हैं। अगर हो सके तो आप पूरा चैप्टर पढ़िएगा, लेकिन बाई चांस अगर आपके पास समय कम है तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स उस बेसिस पर बताए गए हैं कि आपके पास समय कम रहेगा तो आप ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट, ज़्यादा से ज़्यादा पेपर, ज़्यादा से ज़्यादा अपना सिलेबस कवर कर सकते हैं, उस बेसिस पे बताए गए हैं। अगर आपको इन तीन साल के पीडीएफ चाहिए हैं तो डिस्क्रिप्शन में तीनों साल के 2018, 2019 और 2020 का एमपीएमएसयू का पेपर अपलोडेड है। अगर आप चाहें तो वहाँ से उनकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, thank you so much for listening. Please like, share and subscribe.